हाय गाइस, तो आज की वीडियो हम सॉल्व करेंगे और एक क्वेश्चन जो कि Phoenix डिस्ट्रीब्यूशन। तो यार क्वेश्चन क्या है इसको ओपन करके देखते हैं। ओके, तो कुछ इस तरह का मिला है मुझे, ठीक है। तो Phoenix as a string S consisting of lower Latin letter. तो एक स्ट्रिंग है इसके पास जहाँ पे सब लेटर लोअर केस है। Okay, you want to distribute all the letter of its string into k non empty string a one a two up to a k. तो ये जो एस में लेटर था ना, ये इसको के स्ट्रिंग में डिवाइड करना चाहता है, फिर नॉन एम्प्टी स्ट्रिंग होना चाहिए जो के स्ट्रिंग को बना रहा है, such that every letter of S goes to the exact one string of A I. ये जो के स्ट्रिंग ऐसे बना रहा है, ये एस में जो भी लेटर होगा ये कोई भी एक स्ट्रिंग में जा सकता है, ठीक है। तो string A I do not need to be a soft string of X. ये एक सॉफ्ट स्ट्रिंग ना होने से भी चलेगा, तुम किसी तरह भी अरेंज कर सकते हो, पर इसका सारा लेटर ये सब स्ट्रिंग में जाना चाहिए, मतलब ये जो स्ट्रिंग बना रहा है ना इसमें जाना चाहिए। Phoenix can distribute the letter of S and rearrange the letter within each string however you want. वो कैसे भी करके डिस्ट्रीब्यूट कर सकता है एंड ये जो लेटर डिस्ट्रीब्यूट करने के बाद भी रीअरेंज हो सकता है। ओके, तो यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल दिया है Phoenix डिस्ट्रीब्यूशन का, तो देखते हैं कैसे हुआ है। अगर बी ए बी ए मुझे मिला है, अगर बाबा मिला है मुझे, तो हम किस तरह का, और के मिला है मुझे दो, मीन्स दो नॉन स्ट्रिंग में मुझे डिवाइड कर डिवाइड करना है, तो कैसे कर सकते हैं, जैसे कि बी ए बी ए कर दिया, ये एक सही है, यहाँ पे ए कर दिया, यहाँ पे ए बी बी कर दिया, और यहाँ पे ए बी कर दिया, यहाँ पे ए बी कर दिया, यहाँ पे ए ए बी बी कर दिया, ये सारा सब, ये सारा सही है, सही डिस्ट्रीब्यूशन। और कौन सा गलत हो जाएगा, अगर मैं B A A and B A कर दूँ, यहाँ पे देखो तीन ए है ना, पर ओरिजिनल स्ट्रिंग में तीन ए तो था ही नहीं, तो ये गलत हो गया। यहाँ पे बी एंड बी ए और एक ए को हम यूज ही नहीं किए, तो सबको यूज करना होगा, यहाँ पे एक ए को हम यूज नहीं किए इसलिए ये गलत हो गया। एंड यहाँ पे देखो पहला स्ट्रिंग में मैं सारा कुछ डाल दिया और सेकंड स्ट्रिंग एम्प्टी रह गया, और बोला था नॉन एम्प्टी, तो इसलिए ये भी गलत हो गया। तो इस तरह डिस्ट्रीब्यूशन करना है के स्ट्रिंग में। और आगे क्या दिया गया है, ये तो डिस्ट्रीब्यूशन हो गया, हम कर देंगे। और आगे ये पूछा गया है, ठीक है, Phoenix want to distribute the letter of his string S into K string uh, A1, A2, AK to minimize the lexicographically maximized string among them, that is minimum of maximum of this one. जो के स्ट्रिंग का मैक्सिमम होगा उसका मिनिमम, इसका क्या मीनिंग हुआ, इसका क्या मीनिंग हुआ, इसको हमें फाइंड आउट करना है। इसको देखते हैं क्या मीनिंग हुआ। यार देखो मुझे अगर ये दिया होगा, अगर के इक्वल टू टू होगा तो ये चारों कॉन्फ़िगरेशन में से मेरा एक ही कॉन्फ़िगरेशन बनाऊंगा मैं, और ये चारों तो बना सकता हूँ ना, वैलिड तो चारों ही है, पर मेरा कॉन्फ़िगरेशन कौन सा वैलिड होगा जिसमें ये रूल सेटिस्फाई हो। कौन सा रूल था? Minimum of marks of this one. और ये मार्क्स क्या है? लेक्सिकोग्राफिकली मार्क्स। लेक्सिकोग्राफिकली मीनिंग क्या होता है? डिक्शनरी ऑर्डर में, डिक्शनरी ऑर्डर में जो मैक्सिमम है उसको मिनिमम मुझे बनाना है। इसको समझते हैं यार। देखो अगर मैं ये कॉन्फ़िगरेशन बनाता तो लेक्सिकोग्राफिकली मैक्सिमम कौन बन पाता? बी ए बन पाता, क्योंकि दोनों सेम है। अगर ये कॉन्फ़िगरेशन में बनाता तो लेक्सिकोग्राफिकली मैक्सिमम कौन होगा? यहाँ पे ए है, यहाँ पे ए बी बी, डिक्शनरी में लास्ट में कौन आएगा? ए बी बी आएगा, ठीक है। अगर ये कॉन्फ़िगरेशन बनाता तो लास्ट में कौन आता डिक्शनरी में? ए बी आता, तो क्योंकि दोनों ही सेम है, और यहाँ पे बी बी आता, ठीक है। अगर ये चारों में से मैं कोई भी कॉन्फ़िगरेशन बनाता तो जो बड़ा आएगा उसका प्रोबेबिलिटी क्या है? ये सब, ये मेरा चांसेस है कि बड़े में आ सकते हैं, पर किससे हम सिलेक्ट करें जिसका ये सार चारों में से जिसका लेक्सिकोग्राफिकल मिनिमम हो। ये मैक्सिमम तो हमने ढूंढ लिए, इनका मिनिमम, ये चारों का मिनिमम कौन सा ये मिनिमम हो पाएगा? ए बी मिनिमम होगा। ये चारों में से डिक्शनरी में फास्ट कौन आएगा? मिनिमम मीन्स जो फास्ट आएगा डिक्शनरी में से, तो ये ए बी पहले आएगा, तो ये हो गया मिनिमम, ठीक है। समझ में अगर नहीं आ रहा है तो और एक बार समझते हैं इसको। देखो इसको बोर्ड पे लेके चलते हैं और उससे पहले कुछ टेस्ट केस भी उठा लेते हैं, बोर्ड पे डिस्कस करते हैं, ठीक है। तो यार देखते हैं, तो क्वेश्चन मुझे कहा, क्या कहा गया था कि लेक्सिकोग्राफिकली मार्क्स ऑफ मिन, तो मैं के करूँगा, मुझे ढूंढना था mean of marks of A one, A two up to A K, ये मुझे ढूंढना था। जैसे कि बाबा का एग्जाम्पल मुझे दिया था, बाबा, तो इसको कैसे हम अरेंज कर सकते हैं? एक तो ऐसे कर सकते हैं ए बी ए बी कर दो, और दूसरा क्या हो जाएगा, यहाँ पे ए कर दो, यहाँ पे A B A B A कर दो, ये भी हो सकता है। यहाँ पे बी कर दो, यहाँ पे आ, और बाकी का कर दो, ए ए बी, कुछ भी कर दो यार, कुछ भी डिस्कस डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हैं दोनों में। और बी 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 ए ए कर दिया, ठीक है। और ऐसे कर सकते हैं बी ए बी ए कर सकते हैं। तो अगर ये कॉन्फ़िगरेशन में बनाता, कुछ भी हम बना सकते हैं ना कॉन्फ़िगरेशन, तो अगर ये बनाता मैक्सिमम कौन आता, ये दोनों में से मैक्सिमम ए बी आता। अगर ये मैं बनाता मैक्सिमम कौन आएगा, ये आएगा ए बी बी। अगर इसको मैं मैक्स यहाँ पे मैक्सिमम ढूंढूं तो आएगा ए ए बी। ये दोनों का मैक्सिमम कौन होगा, बी बी।
और ये दोनों का मैक्सिमम कौन होगा, बी है। तो ऐसे बहुत सारा पॉसिबिलिटी आएगा कि मैक्सिमम क्या हो सकता है, पर वो सारे पॉसिबिलिटी में से मुझे वो ढूंढना है जो मिनिमम हो सके। ये सब में से अगर मैं ये सारा पॉसिबल मेरे पास वही होगा तो इसमें से हम कौन सा चूज करेंगे जो मिनिमम सबसे हो। मिनिमम कौन सा हो जाएगा, डिक्शनरी में पहले कौन आएगा, ए भी आएगा, तो ये होगा मेरा आंसर। ठीक है, तो समझ में आ गया, थोड़ा ट्रिकी है समझने के लिए, पर ये सोचो कि जो मैक्सिमम होगा ना, सबसे लेक्सिकोग्राफिकली मैक्सिमम, उसको मुझे सबसे छोटा बनाना है, आज पॉसिबल उसको छोटा बनाना है, तभी मेरा मार्क्स का मीन हो पाएगा। तो इसको कैसे करेंगे यार, आप देखते हैं इसको कैसे करेंगे, अब डिस्कस करते हैं। देख ओके, तो कुछ एग्जांपल हम लेते हैं, जैसे कि मान लो मैंने ये ले लिया, ए, ये लेते हैं, बी क्या दिया था, बी ए ए सी बी। तो यार देखो हमें कहा गया था लेक्सिकोग्राफिकली मैक्सिमम का मिनिमम, तो सबसे तो पहला आइडिया मेरे पास ये आ रहा है कि मैं इसको सॉर्ट कर दूं। सॉर्ट करने का फायदा क्या होगा, मुझे छोटा एलिमेंट पहले मिल जाएगा, बड़ा एलिमेंट बाद में मिल जाएगा, तो मुझे जो मिनिमम एंड मैक्सिमम ये चूज करने में दिक्कत नहीं आएगा, वो ईजिली हो जाएगा। देखो यार इसको अगर मैं सॉर्ट कर दूं तो क्या बन जाएगा, ए ए बी बी सी, ये बन जाएगा, है ना। और ये करने के लिए फायदा क्या हुआ, मैं जानता हूं अगर मैं ए को लूं तो मुझे सबसे मिनिमम मिलेगा, अगर मैं सी को लूं तो मुझे सबसे मैक्सिमम मिलेगा, क्योंकि डिक्शनरी में कौन आगे आता है, पहले आता है ए, बाद में आता है सी। तो सी लेने से मुझे मैक्सिमम मिलेगा और ए लेने से मुझे मिनिमम मिलेगा, तो इसलिए मैं सॉर्ट कर दिया पहले। और बाद में देखते हैं इसको कैसे करना है। मान लो मुझे तीन हिस्सों में बांटना था, के का वैल्यू थ्री था, ठीक है, तीन नॉन स्ट्रिंग में इसको डिवाइड करेंगे। तो यार अगर मुझे मिनिमम चाहिए तो मैंने सॉर्टिंग ऑर्डर में इसको अरेंज करूंगा, क्योंकि मिनिमम चाहिए ना, सबसे जो मैक्सिमम होगा उसका मिनिमम चाहिए। तो हम भी ये एक छोटे से बड़ा इस डायरेक्शन में इसको करते हैं, मतलब डिवाइड करते हैं। तो ए को मैंने यहाँ पे ले लिया, ए को मैंने यहाँ पे ले लिया, मतलब डिस्ट्रीब्यूट में कर रहा हूँ, ए को यहाँ ले लिया, ए को यहाँ ले लिया, बी को यहाँ ले लिया, ठीक है। यार देखो ये तीनों में से अब कौन मेरा सबसे मैक्सिमम है, जब ये तीन बनेगा इसके बाद कुछ तो आएगा ना, इसके बाद मान लो कुछ भी आता है, बट डिक्शनरी में ये सोचो कि ए के बाद तुम कुछ भी डाल दो, मान लो कि A Y Z X V W U, ये एक वर्ड है एंड बी अकेला एक वर्ड है, ये दोनों वर्ड में से कौन लास्ट में आएगा, बी ही आएगा। तो लेक्सिकोग्राफिकली मैक्सिमम कौन है, बी है, बी बड़ा है लेक्सिकोग्राफिकली ये सारा में से।
ओके, तो ये तीनों में से जो भी यहाँ पे आ जाए ये हमेशा बड़ा रहेगा। तुम यहाँ पे कुछ भी डाल दो, यहाँ पे तुम कोई भी वर्ड डाल दो, कितने बड़ा वर्ड डाल दो, फिर भी ये बी तो बाद में ही आएगा। तो ये सबसे मैक्सिमम है। और ये मैक्सिमम को मुझे क्या बनाना था, मिनिमम बनाना था। मुझे तो ये पता चल गया कि यहाँ पे जो वर्ड आएगा ना, ये जो वर्ड जो भी तुम यहाँ पे डालोगे, मतलब अभी मैं ए बी बी डाल दिया और बी सी बाकी है, बी सी तो कहीं पे आएगा, तो यहाँ पे जो भी कैरेक्टर आ जाए ये हमेशा मैक्सिमम ही रहेगा, समझ रहे हो? क्योंकि डिक्शनरी तो बाद में आएगा ना बी का, तो तुम कुछ भी डालो ये मैक्सिमम तो रहेगा। तो मैक्सिमम वाला तो कंडीशन मेरा सेटिस्फाई हो गया। अब हम क्या करेंगे, इसको मिनिमम बनाने के लिए ट्राई करेंगे। मिनिमम मेरा कैसे बन पाएगा, देखो यार मेरा अकेला बी था, यहाँ पे बी सी बाकी है ना, तो यहाँ पे तुम कुछ भी डाल सकते हो, मतलब ये वाला सब स्ट्रिंग में तुम बी सी में से कुछ भी ऐड कर सकते हो। मान लो मैंने बी ऐड कर दिया, बी पहले से था और मैं बी और एक ऐड कर दिया, बी पहले से था और एक सी ऐड कर दिया मैंने, बी पहले से था और बी सी ऐड कर दिया। कुछ भी डाल सकते हो ना इसमें से, और बाकी को तुम इसमें डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हो। तो ये सारा पॉसिबल, ये सारा कॉन्फ़िगरेशन मेरा बन सकता है अगर मैं बनाना चाहूँ तो। पर कौन सा बनाना मेरे लिए सही रहेगा, मुझे क्या पूछा गया था, जो मैक्सिमम लेक्सियोग्राफिकली होगा उसको मिनिमम बनाना है। तो ये सब में से कौन सा मिनिमम हो जाएगा, ये सबसे मेरा मिनिमम होगा, है ना। ये सारा में से लेक्सियोग्राफिकली मिनिमम कौन होगा, डिक्शनरी में पहले कौन आएगा, बी आएगा। तो इसको बी बनाना मेरे लिए सही रहेगा सबसे, जो कि क्वेश्चन में मुझे पूछा गया था। तो ये बीसी को करे क्या, अगर मैं खाली इसको बी रखूं तो बीसी को ये किसी में से डाल दो, क्योंकि अब तो हमें दिखा ना ए के बाद तुम कुछ भी ऐड करो ये हमेशा छोटा रहेगा बी से। तो ये मैक्सिमम भी बना रहा, चेंज नहीं हुआ मैक्सिमम में, और ये सब कॉन्फ़िगरेशन में से छोटा भी रहा। तो ये बाकी का पार्ट जो भी है ना तुम यहाँ पे डाल दो, कहीं पे भी डाल दो, यहाँ पे बी सी या फिर यहाँ पे बी सी, तो तुम कहीं पे भी डाल दो, पर बी, बी में कुछ ऐड मत करना। यहाँ से ये, ये हम कंक्लूड किए कि ये कुछ भी आ जाए, ये जो तीन आ जाए, अगर मेरे पास ये एक बड़ा बन चुका है तो ये जो बी सी और जो भी रिमेनिंग कैरेक्टर है इसमें मत डालो। ये डालने से क्या होगा, ये मैक्सिमम नहीं, मैक्सिमम तो होगा पर लेक्सिकोग्राफिकली मिनिमाइज नहीं हो पाएगा, मैक्सिमम का वैल्यू मिनिमाइज नहीं कर पाएंगे, है ना। तो यहाँ से एक केस मेरा आया, एक केस क्या आया, अगर ये दोनों कैरेक्टर डिफरेंट है और ये बी हमेशा हमने क्यों चूज किया कि ये मिनिमम देगा, या ये सी भी तो मैक्सिमम हो सकता था क्योंकि मैंने सॉर्टिंग ऑर्डर में रख दिया था ना। तो ये सी अगर मैं करूँगा, बी यानी सी में से कौन बड़ा होगा, सी तो बड़ा होगा, पर क्या वो मिनिमाइज हो पाएगा, इस बी तो छोटा है ना। ओके, तो इसलिए मैंने सॉर्ट कर दिया था पहले से ही, ठीक है। तो केस वन पे क्या आया, ये केस में यहाँ पे लिख रहा हूँ केस वन।
अगर हमने देखा कि जो पहला वाला बंदा है एस टी आर ऑफ जीरो, अगर ये नॉट इक्वल टू है एस टी आर ऑफ के, ये के थ्री था के, तो S T R of K minus one, index है ना, के माइनस वन हो जाएगा। अगर ये केस बन रहा है तो कौन सा मेरा मैक्सिमम सबसे हो पाएगा, ये अकेला अगर रहेगा तो, ये वाला कैरेक्टर अगर अकेला रहेगा ये मेरा सबसे मैक्सिमम भी बनेगा और ये सबसे मिनिमाइज भी हो पाएगा। सारा पॉसिबल कॉन्फ़िगरेशन में से ये सबसे मिनिमाइज हो पाएगा। तो ये केस में मेरा आंसर क्या बनेगा, तो आंसर यहाँ पे बनेगा, क्या बनेगा, ये जो ये character S T R of K minus one, जो कि मेरा यहाँ पे बी बन रहा था, ठीक है। ये तो एक केस गया। अब ये केस को देखते हैं, ये केस को ए ए ए, तो मुझे दिया गया था ए ए ए ए, ठीक है, कितना दे दिया गया था पाँच, और इसको हमने तीन हिस्सों में बांटना है। मान लो मैं ले लेता हूँ सबके लिए तीन तीन ले लेता हूँ, एक दो, तो सोच के देखो, इसको मैंने ए ए ए डाल दिया सब में से, ए ए ए, यहाँ पे डिफरेंट केस आ रहा था। इनफैक्ट इसको भी मैं लिख लेता हूँ, इसको थोड़ा छोटा करके नीचे करके, यहाँ पे मेरा क्या बन रहा था, ऐसे यहाँ पे भी हम तीन बनाए थे और यहाँ पे आया था पहले बार ए ए बी और बाकी पी सी बाकी था, तो पी सी यहाँ पे कहीं पे भी डाल सकते हैं। तो ये दोनों में से बी सी को, ये दोनों में से तुम कहीं पे भी डाल दो तो कुछ फ़र्क नहीं पड़ेगा और ये सबसे मैक्सिमम रहेगा। और ये केस में अभी देखो यार ये क्या हो गया, सब तो सेम हो गया। यहाँ पे हमें पता चल रहा था कि बी तो हमेशा ही मैक्सिमम होगा, तुम कुछ भी कर दो, यहाँ पे तुम कुछ भी डाल दो बी हमेशा मैक्सिमम होगा। पर ये केस में तीनों सेम बन गए यार, यहाँ पे तो मैक्सिमम कोई मिला नहीं, तो क्या करेंगे, तीन आड़ हो गया था, ये दो को इवनली तुम डिस्ट्रीब्यूट कर दो, यहाँ पे एक डाल दो, यहाँ पे एक डाल दो, तो आंसर मेरा कौन सा बनेगा, ये वाला बनेगा, क्योंकि सारा ही तो सेम था। बड़ा कौन से होगा, इसमें सबसे ज्यादा कैरेक्टर होगा। और हमेशा फास्ट वाला क्यों होगा, मान लो ये और एक है, ये एक है, छः होने से तीन, तीन में बराबर आ गए, अगर सात होता तो पहले बार में एक बड़ा आता, ठीक है। तो पहला वाला मुझे हमेशा बड़ा देगा और वही सबसे मिनिमाइज हो पाएगा, क्योंकि ये, ये तीनों में से कौन सा मिनिमम है, ये तुम ए का कुछ भी कॉन्फ़िगरेशन बना दो, ए ए ए नीचे लिखते हैं A A A A A A A A A A. ये तुम कुछ भी कॉन्फ़िगरेशन बना दो, ये सबसे मिनिमम है। क्यों? अगर मैं इसको ए बनाता, अगर मैं इसको ए बनाऊं तो ये दोनों में से कोई एक बड़ा बन जाएगा। अगर ये सेवन था ना, अगर एक में कितना है, एक एलिमेंट है और छः दोनों में होंगे, तो मान लो यहाँ पे दो है और यहाँ पे चार है, चार है, तो मुझे ढूंढना था सबसे मैक्सिमम। पर क्या अब ये ए सबसे मैक्सिमम है? नहीं है, क्योंकि ये बन गया सबसे मैक्सिमम और ये सबसे मैक्सिमम नहीं बन पाएगा, तो ऐसे, और ये सबसे जो मैक्सिमम है इसको मुझे मिनिमाइज करना था। तो इसीलिए जब मेरा सारा कैरेक्टर सेम हो जाए, जब ये सारा कैरेक्टर मेरा सेम हो जाए, तो हम बेटर क्या रहेगा कि इवनली डिस्ट्रीब्यूट करते, सब में सेम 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 बांटते, और मेरा पहला वाला जो होगा वो आंसर हो जाएगा। पर ये केस में चेक कैसे करेंगे, ये कैसे चेक करेंगे यार, देखो इसको चेक करेंगे, पहले तो ये केस चेक करेंगे। अगर ये केस नहीं है, इसका मतलब ये था जीरो, ये था जीरो, जीरो इंडेक्स, और ये था मेरा के माइनस वन, के मेरा तीन था तो के माइनस वन, ठीक है, ये था के। अगर ये दोनों सेम हो गया, मतलब ये केस, ये पहले हम चेक करेंगे ये दोनों सेम है या नहीं। अगर सेम नहीं हुआ तो, तो ये आंसर बन जाएगा, और ये जब नहीं हुआ तो ये केस चेक करेंगे। ये केस में अगर ये दोनों सेम हो रहा है, अगर ये दोनों सेम हो रहा है तो ये बीच का सारा ही सेम होगा, क्योंकि हम तो सॉर्टिंग कर दिए थे ना। अगर ये केस नहीं हो रहा है तो इसका मीनिंग है कि ये एंड ये, ये दोनों कैरेक्टर सेम है। ओके, तो हमने तो सॉर्ट कर दिया था, तो इसके बीच में सारा ही सेम मिलेगा। तो ये केस में हम चेक करेंगे क्या यहाँ से यहाँ तक सेम है क्या। अगर यहाँ से यहाँ तक सेम होता, मान लो और एक लेते हैं एग्जाम्पल, जैसे कि ए ए ए ले लिया और बी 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 ले लिया, A A A B B B B ले लिया, तो ये केस में क्या होता, तीन केस में मेरा तो ए ए ए हो जाता, सब में सेम हो गया। और ये बी को तुम कहीं पे भी डिस्ट्रीब्यूट करते हो, मान लो यहाँ पे बी ना दे के हाँ बी ही देते थे, तो ये बी को हम इवनली डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे यहाँ पे, और ये हो गया, तो ये हो जाएगा मेरा आंसर। ये सब में बड़ा है और इसका जो भी पॉसिबल कॉन्फ़िगरेशन बन सकता था इसमें ये छोटा है सबसे। ओके, तो ये केस में क्या करेंगे, ये दोनों कैरेक्टर को चेक करेंगे। ये दोनों कैरेक्टर, कौन सा कैरेक्टर, एक है के, ये था के माइनस वन, ये था के माइनस वन, तो केथ कैरेक्टर एंड जो लेंथ माइनस वन, अगर ये दोनों सेम हो गया, अगर ये दोनों सेम हो गया तो क्या होगा, एक तो पहला वाला कैरेक्टर होगा, है ना, यहाँ पे क्या आंसर आ रहा है, तो पहला वाला कैरेक्टर और उसके बाद इसका हिस्से में जो भी बचेगा, यहाँ से यहाँ तक तुम इवनली डिस्ट्रीब्यूट कर दो एक एक करके, जो इसके हिस्से में आएगा दो भी इसके हिस्से में आ रहा है, तो ये हो जाएगा मेरा आंसर। तो ये हो गया मेरा केस टू।
ठीक है, अगर ये समझ में आ गया तो केस थ्री देखते हैं और क्या क्या कॉन्फ़िगरेशन बन सकता है। ओके, देखो यार केस थ्री। ओके, देखो ये क्या था, यहाँ पे सेम था, यहाँ पे सेम था। ओके, अब क्या करते हैं, इसको थोड़ा डिफरेंट करते हैं कि A A A B C D E ये करते हैं। पहले तो ये वाला कंडीशन चेक किया, क्या ये दोनों डिफरेंट है, नहीं है तो ये आंसर नहीं बनेगा। फिर चेक किया क्या ये दोनों सेम है, सेम है। सेम होने के बाद ये कंडीशन चेक करेंगे, क्या के एंड लेंथ माइनस वन ये दोनों सेम है, अगर ये दोनों सेम है तो ये आंसर बनेगा। ये आंसर कैसे बन रहा था, फर्स्ट कैरेक्टर को मैंने ऐसे ही लिख लिया और इसके हिस्से में जो भी है इसको के बाई इसका हिस्सा कैसे बनेगा ये उसको देख लेंगे बाद में, डिवाइड कर लेंगे एक एक करके। ओके, तो यार देखो ये केस में क्या होगा, पहले तो हमने ये दोनों को टेस्ट किया, क्या ये दोनों ये ये दोनों सेम है, ये क्या डिफरेंट है, नहीं है, तो सेम है, और ये कंडीशन भी सेटिस्फाई हो गया। उसके बाद इसको चेक किया, क्या ये दोनों सेम है, क्या ये दोनों सेम है, नहीं है, तो यहाँ पे क्या होगा देखो ये तीन अगर हिस्से में करता हूँ, यहाँ पे आ गया ए, यहाँ पे ए, यहाँ, okay. And B C D को कैसे हम करेंगे, बी सी डी मान लो ऐसे जब पहला था बी सी डी और यहाँ पे ई आ गया, ठीक है। तो सबसे मैक्सिमम कौन बना, ए डी, ए डी सबसे मैक्सिमम बन रहा है। ये तीनों में से कौन पहले, कौन लास्ट में आएगा डिक्शनरी में, ए डी आएगा, क्योंकि ए बी यहाँ पे, यहाँ पे ऐसी ए डी आएगा, ए डी आएगा। पर देखो यार, क्या जो ए डी का कॉन्फ़िगरेशन बन रहा है ये सबसे मिनिमम है, ये मिनिमम कब हो पाता, अगर मेरा होता ए बी, ये देखो अगर ए बी होता और ए डी होता कौन मिनिमम होता, ये होता। अगर मेरे पास ए आ, क्या बोलते हैं सी, तो डी एंड सी में से कौन सा छोटा होता, सी छोटा होता। तो ये केस में मेरे लिए ये फायदेमंद रहेगा। देखो अगर मैं यहाँ पे तुम यहाँ पे बी मान के मैं यहाँ पे बी पुट कर दूँ तो यहाँ पे बी तो यहाँ से हटाना होगा, तो ये क्या बन जाएगा ए ई और ये बन जाएगा ए सी, और ये मैक्सिमम नहीं रहा, पहले तो मैक्सिमम था, अभी ये मैक्सिमम नहीं रहा, ए ई मैक्सिमम बन गया। तो ये केस में हमें क्या करना चाहिए, थोड़ा मुझे पता है ये थोड़ा सा कंफ्यूजिंग है, पर तुम पीछे थोड़ा करके एक दो बार देख लेना तो पता चल जाएगा क्या हो रहा है। ए ए ए मुझे सबसे मिनिमम बनाना है, और ये सबका मिनिमम क्या होगा अगर मैं इससे बी ऐड कर दूं, मतलब इसको मैं कर रहा हूँ, मान लो ये केस को मुझे सबसे मिनिमम बनाना है, अभी तो सेम है, मैक्सिमम होगा बी भी होगा। देखो यार हम एक एक करके ऐड करते हैं, ए में मैंने बी ऐड कर दिया, तो क्या ये तीनों में से ये मैक्सिमम है ए, और या क्या इसका जो कॉन्फ़िगरेशन बन रहा था ये सबसे मिनिमम है, अभी भी मिनिमम है, क्योंकि ए के बाद ई भी आ सकता है, तो ये सबसे तो मिनिमम ही है, A B and A E ये तो मिनिमम है ना सबसे, तो ये अभी भी मिनिमम है एंड ये तीनों में से मैक्सिमम भी है, कंडीशन में सेटिस्फाई हो रहा है। तो आगे चलते हैं, सी को आया, सी को अगर मैं यहाँ पे ऐड कर दूँ या फिर यहाँ पे ऐड कर दूँ तो सी को मैं जहाँ पे ऐड करूँगा वो मैक्सिमम हो जाएगा, क्योंकि A C and A B में से कौन सा मैक्सिमम होगा, एक सी होगा। पर ये तो मिनिमम मुझे दे रहा था ना, तो इसको ही हम कुछ मॉडिफाई करेंगे। तो सी को यहाँ पे मैंने ऐड कर दिया, तो ऐसे क्या बन गया, ये तीनों में से क्या ये मैक्सिमम है, हाँ है। और ये इसका जो भी कन्फिगरेशन बन रहा था क्या ये सबसे मिनिमम है, है, क्योंकि ए के बाद बी आ रहा है, जो कि ए ई से तो छोटा है, ए सी से तो छोटा है, ए बी सी ये तो छोटा होगा ना ए सी से, और ये भी छोटा होगा ए ई से, तो अभी भी ये मिनिमम है और ये तीनों में से मैक्सिमम है। अभी मैंने डी को आया, डी को कहाँ पे ऐड करूँगा, अगर मैं डी को यहाँ पे ऐड कर दूंगा तो ये इसमें से भी ये डी बड़ा हो जाएगा, ए डी यहाँ में से ए डी बड़ा हो, नहीं हो जाएगा, तो डी को यहाँ ऐड करना होगा। तो क्या ये तीनों में से सबसे मैक्सिमम है, है। और ये तीनों में से क्या ये मिनिमम है, है, क्योंकि ए ई से ए सी डी तो छोटा ही होता है। अभी ई को ऐड करते हैं, ई को कहाँ पे ऐड करूँगा, अगर ई को यहाँ पे ऐड कर दूँ या यहाँ पे ऐड कर दूँ ये बड़ा बन जाएगा, ए ई बड़ा बन जाएगा, तो मुझे ई को यहाँ ऐड करना है। तो क्या अभी भी ये कंडीशन सेटिस्फाई हो रहा है, ये दोनों में से मैक्सिमम है, हाँ है। और ये क्या इसका जो सारा कॉन्फ़िगरेशन बन रहा था सबसे ये मिनिमम है, हाँ है, क्योंकि A B C D E ये तो छोटा होता है ए सी या फिर ए ई से छोटा होता है ना, तो मिनिमम ही बना। तो ये केस में मुझे क्या पता चला, अगर ये दोनों डिफरेंट है, ये केस को, ये केस के लिए क्या मुझे चाहिए, अगर ये दोनों सेम है, पहले मैंने चेक किया ये दोनों सेम है, सेम है तो मैंने पहला वाला कैरेक्टर प्रिंट कर दिया। इसको अभी देखते हैं आंसर कैसे बनाएंगे। मैंने पहला वाला कैरेक्टर को प्रिंट कर दिया और इसके बाद देखा क्या ये दोनों डिफरेंस है, यहाँ से यहाँ तक अगर मैं ये कैरेक्टर एंड ये कैरेक्टर डिफरेंस है, डिफरेंट है, तो ये सारा कैरेक्टर को मैं कहाँ पे ऐड करूँ, यहाँ पे ऐड कर देते हैं बी सी डी ई, तो ये बन जाएगा मेरा आंसर। अगर एक भी रिपीट होता, मान लो बी यहाँ पे होता, फिर भी हम ऐड करते यहाँ पे B B A B B D E बनता। तो तीनों केस मेरा क्या बना, अगर ये दोनों सेम है, अगर zero and K minus one same नहीं है तो, तो मेरे पास हमेशा आंसर ये बनेगा। और दूसरा केस कौन बना, अगर ये दोनों सेम है उसके बाद चेक करेंगे ये कैरेक्टर सेम है क्या, ये दोनों कैरेक्टर, जैसे कि बी बी केस में ये कैरेक्टर अगर सेम है तो यहाँ पे पहला वाला तो आंसर होगा, पहला कैरेक्टर, उसके बाद इसको हम सेम डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे, ये बी को सब में एक एक डाल देंगे और पहला वाला होगा मेरा आंसर, ठीक है। और ये केस में अगर ये सेम है और यहाँ से यहाँ तक डिफरेंट हो गया, मतलब ये कैरेक्टर एंड ये कैरेक्टर डिफरेंट हो गया, तो ये सारा को मुझे पहले कैरेक्टर के साथ ऐड करना होगा, तभी मेरा आंसर बन पाए, ठीक है। अगर ये समझ में नहीं, थोड़ा सा कंफ्यूजिंग था यहाँ तक, अगर नहीं होता है तो एक बार और देख लेना तो समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो इसको कोड करते हैं बस, और तो कुछ बचा ही नहीं इसमें। क्या क्या मिलेगा मुझे इनपुट, एक तो मिलेगा टेस्ट केस, देन मिलेगा स्ट्रिंग का लेंथ कितने कैरेक्टर है, और मिलेगा कितने के का वैल्यू, कितने हिस्सों में मुझे डिवाइड करना है। तो इनपुट उठाते हैं यहाँ से और बस वो केस को लिख लेते हैं।
तो इंटीजर क्या मिलेगा मुझे, N S C dot next int, okay, and उसके बाद मिलेगा K equal to S C dot next int, okay, ये हो गया। और उसके बाद मुझे स्ट्रिंग मिलेगा, तो टी स्ट्रिंग एस टी आर कर देते हैं equal to S C dot next. और ये कितना बार मिलेगा मुझे, टेस्ट केस एक लेना है पहले, test case equal to S C dot, मुझे पहले भी एक टेस्ट केस मिला होगा ना, और ये सब काम करेंगे जब तक मेरा टेस्ट केस जीरो नहीं हो जाता, ई माइनस माइनस ग्रेटर देन जीरो, ठीक है। इतना बार ये सब मुझे वैल्यू मिलेगा, मैंने डाल दिया अंदर। और यहाँ पे क्या कर सकते हैं, एक फंक्शन बना देते हैं कि हर बार सो एल वी ई सॉल्व नाम का एक फंक्शन बना देता हूँ और इनमें से एन के एंड एस टी आर को पास कर देते हैं। तो ये जितना टेस्ट केस होगा ये सब इनपुट लेके एक फंक्शन को कॉल कर देगा और ये फंक्शन में लिख लेते हैं कि काम क्या करेंगे हम, ठीक। वॉइड यहाँ पे तो बस प्रिंट करना है, तो इंटीजर एन मिला मुझे, इंटीजर के एंड स्ट्रिंग, ठीक है। तो ये फंक्शन बन गया। बट पहला काम मेरा क्या था, पहले हम सॉर्ट कर देंगे स्ट्रिंग को, और सॉर्ट कैसे करेंगे, कैरेक्टर में आर में कन्वर्ट कर देते हैं। ऐसे तो स्ट्रिंग सॉर्ट तो आर में कन्वर्ट कर दिया, S T R dot to का ओके हो गया। और इसको मैंने कर दिया R H dot sort, sort कर दिया ये आर ए को। तो करने के बाद ये अल्फाबेटिकल अरेंज हो गया, सॉर्ट हो गया। पहला केस मेरा क्या था, तो पहला केस मेरा क्या था, यहाँ पे चेक करेंगे क्या जीरो के माइनस वन के बराबर है, अगर बराबर है तो ये आंसर बन जाएगा और बाकी को हम इग्नोर करेंगे। तो if R A of zero not equal to R A of K minus one, index है तो अगर मुझे तीन में बांटना है तो दो इंडेक्स में वो होगा, तो के माइनस वन। तो यहाँ पे क्या होगा, system dot out dot println, ठीक है, क्या करेंगे ये R A of K minus one को प्रिंट कर देंगे, वही मेरा आंसर होगा के माइनस वन, ठीक है। और यहाँ से रिटर्न करते हैं और कुछ काम करने का ज़रूरत नहीं है। तो अगर ये केस नहीं हुआ, अगर रिटर्न नहीं हुआ तो इसका मीनिंग क्या है, ये दोनों सेम है, ये ए का पोजीशन, ये पोजीशन, ये एंड ये, ये दोनों सेम है अगर रिटर्न नहीं हुआ तो।
तो यहाँ पे क्या बनेगा मुझे, अगर ये दोनों सेम है तो ये दोनों केस में से कोई एक बनेगा, या तो ये केस बनेगा कि ये दोनों सेम हो जाए, इसके बी बी ये दोनों सेम हो जाए, या फिर ये दोनों डिफरेंट हो जाए, तो ये दोनों केस बनेगा। तो ये दोनों केस को बनाते हैं। इफ क्या होगा मेरे पास, अगर आर ए का कहाँ से, के से, ये था के माइनस वन, ये था के माइनस वन, और हमें चेक करना है के से लेंथ माइनस वन तक। अगर के इक्वल है आर ए का एन माइनस वन, अगर ये दोनों सेम है तो ये केस में मेरा क्या बनता, पहला कैरेक्टर, पहला कैरेक्टर को प्रिंट करेंगे और ये बाकी को सब में एक एक करके डिवाइड कर देंगे। तो मैंने कर दिया system dot out print L N, print L N, print नहीं क्योंकि एक ही लाइन में आएगा ना, तो प्रिंट करते हैं क्योंकि ए एक का, और यहाँ पे ए ऑफ जीरो प्रिंट कर दिया, पहला वाला कैरेक्टर प्रिंट कर दिया। उसके बाद क्या करेंगे, ये सारा लेटर को एक एक करके डिवाइड कर देंगे। तो एक लेटर तो मेरा चला गया और बाकी कितना बचा, एन माइनस वन, क्योंकि एन लेटर था और एक लेटर तो मैंने यहाँ पे प्रिंट कर दिया, तो बाकी कितना बचा, एन माइनस वन। तो ये एन माइनस वन को के लोगों में डिवाइड कर देंगे और integer I equal to zero, I less than K minus one, sorry N minus one, क्योंकि एक तो मैंने प्रिंट कर दिया बाई के, इसको के में मैं डिवाइड कर दिया, के लोगों में इक्वल अमाउंट में डिवाइड कर दिया, एंड आई प्लस प्लस। और प्रिंट क्या करेंगे, कौन सा वाला कैरेक्टर प्रिंट करें, मतलब देखो यार, अगर यहाँ से यहाँ तक सेम है तो ये लास्ट कैरेक्टर ही हम प्रिंट कर देते हैं, क्योंकि ये तो सब सेम है, इसको तुम प्रिंट कर सकते हो या फिर इसको कर सकते हो, जो भी कर सकते हो। तो मैं लास्ट कैरेक्टर को प्रिंट कर रहा हूँ, तो क्या कर देंगे, एन माइनस वन को मैंने प्रिंट कर दिया, तो ये हो गया। एल्स अगर ये वाला कंडीशन नहीं हुआ, मतलब ये दोनों सेम नहीं है तो ये दोनों डिफरेंट होंगे, अगर ये दोनों सेम नहीं है तो ये दोनों डिफरेंट होंगे। और ये केस में मेरा आंसर क्या बनेगा, पहले तो ए बनेगा जो पहला वाला कैरेक्टर है, ए तो बनेगा, और बाकी यहाँ से यहाँ तक सारा मेरा आंसर में बनेगा, ऐड होंगे उसके साथ। तो मैंने यहाँ पे भी सिस्टम डॉट आउट पहले कैरेक्टर को प्रिंट कर दिया, ठीक है, पहला कैरेक्टर हो गया। और एक फॉर लूप कहाँ से लगाएंगे, ये केस लेके एन तक, और जब i equal to k, okay, i less than n, i plus plus, and यहाँ पे कर देंगे system out println R of i, print L N नहीं, इसको एल एन एक ही लाइन में मुझे प्रिंट करना है, और ये रहा, ठीक है। और ये सब होने के बाद सिस्टम डॉट आउट एक न्यू लाइन दे देंगे, ठीक है, प्रिंट एल हो गया। और यहाँ पे एक छोटा सा मिस्टेक है, क्या है देखो, यहाँ से हम के को चेक कर रहे हैं। अगर के मेरा लेंथ से बड़ा हो गया तो इसको यहाँ पे एक चेक और लगाएंगे। ये जो के हम चेक कर रहे हैं ये हमेशा एन से छोटा होना चाहिए, तो array out of bound index ये एरर आ जाएगा। तो एक बार ऑन करके देखते हैं, कुछ कंपाइलेशन एरर तो पता चल जाएगा। नहीं यार, एक्सेप्ट तो हो रहा है। और सबमिट करके देखते हैं। ठीक है, यहाँ पे तो सबमिट हो रहा है, पर ये टेस्ट केस हमारा थोड़ा सा वीक है, तो बड़ा टेस्ट केस के लिए हम यहाँ पे सबमिट करेंगे। तो ये सारे टेस्ट केस के लिए चल पाता है, तो कर दिया मैंने सबमिट। इन क्यू ट्वेंटी वन, हाँ एक्सेप्ट हो गया। तो यार एक्सेप्ट हो रहा है, तो उम्मीद करता हूँ कि इसका सोल्यूशन भी तुम्हें पसंद आया होगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए।